So guys welcome to back my YouTube channel. तो आज हम बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से जो कि एक वैकेंसी निकल के आ रही है, एक न्यू वैकेंसी रिक्रूटमेंट है जो कि टाटा मोटर्स की तरफ से है। तो टाटा मोटर्स जो कि है कैंपस सिलेक्शन कर रही है, तो काफ़ी लंबे समय से टाटा मोटर्स कैंपस सिलेक्शन से बच्चों को ज्वाइन करवा के एज ए जॉब कई कैंडिडेट को परमानेंट जॉब भी हायर करती है। तो इसमें आपका सबसे पहले एक्सपीरियंस होगी, आपकी क्लास होगी। क्लास होने के बाद आपका आफ्टर वन मंथ के बाद आपका एक्सपीरियंस देखा जाएगा। एक्सपीरियंस के बाद ही आपका आपका नेक्स्ट लेवल पे आपकी सिलेक्शन होगी। तो आपको अभी अभी क्या होगा कि आपका एज ए इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू देने के बाद आपका छोटा सा एक रिटन टेस्ट से गुजरना होगा। रिटन टेस्ट में वो भी बताएंगे आपसे क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा। रिटन टेस्ट इंटरव्यू कंडक्ट होने के बाद ही आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन होने के बाद आपका फिर से आपको सिलेक्शन होने के बाद भी आपकी वन मंथ की वहाँ पे पढ़ाई होगी। वन मंथ की पढ़ाई होने के बाद भी फिर से आपको आपको वहाँ पे वन मंथ की पढ़ाई होने के बाद आपका फिर से आपका नेक्स्ट लेवल पे आपका वहाँ पे एक्सपीरियंस देखा जाएगा क्या आपका फिर से आपको। और इसमें हम बात करें कि ड्यूटी शेड्यूल के, तो आपको आठ घंटे की ड्यूटी करनी होगी और शुरुआती में आपका ड्यूटी थोड़ा कम होगा और आपकी क्लासेस ज़्यादा करवाई जाएगी। क्लासेस आपको ज्वाइनिंग होने, जब से ही आप ज्वाइन कर जाएंगे, ज्वाइन होने के बाद आपका लगभग एक महीने तक आपका क्लास चलेगा। क्लास चलने के बाद और क्लास जैसे ही आप ज्वाइन कर जाएंगे तो सैलरी भी आपकी बनेगी। ऐसा नहीं कि हम ज्वाइन करने के बाद क्लास एक महीना करेंगे उसके बाद मेरी सैलरी बनेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप ज्वाइन कर जाएंगे आपकी सैलरी उसी दिन से स्टार्ट हो जाएगी। स्टार्ट होने के बाद आपकी पूरी वन मंथ की क्लास चलेगी। वन मंथ की क्लास चलने के बाद सप्ते में आपको पाँच दिन मात्र ड्यूटी करने हैं। पाँच दिन ड्यूटी करने के बाद एक दिन आपकी संडे छुट्टी होगी और एक दिन जो है आपको एक्स्ट्रा क्लास करवाया जाएगा। आपको क्लास आपकी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से होगी वहाँ पे, और ऑनलाइन का भी क्लास आपको करवाया जाएगा, ऑफलाइन के दोनों माध्यम से आपकी क्लास वहाँ पे करवाई जाएगी। और हम सारी चीज़ों पे बात करेंगे कि आपकी क्या-क्या आपको फैसिलिटीज़ वहाँ प्रोवाइड की जाएगी, कितनी आपको मेडिकल सुविधा मिलेगी और आपकी जो एक्स्ट्रा बोनस आपकी जो है पीएफ वगैरह कितनी आपकी कटेगी और बाकी सारी चीज़ों पे हम आपको डिटेल्स में बात करेंगे। तो आप वीडियो को छोड़ के न जाएँ, आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी। और ये वैकेंसी में कौन-कौन से स्टेट के कैंडिडेट ज्वाइन कर सकते हैं वो भी हम बताएंगे। तो सबसे पहला नंबर तो ये जो है, अगर आपने पास आईटी की डिग्री है तो ही आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल होंगे, अन्यथा आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। अब हम बात करते हैं कि इनकी फैसिलिटीज़ की, सॉरी आप हम बात करते हैं इनका कहाँ पे कैंपस लगने वाला है। ये जो कैंपस होगी, दिनांक आप देख सकते हो यहाँ पे, कैंपस की जो डेट है यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपकी जो कैंपस लगेगी वो होगी करीब आपकी बारह तारीख को जो है आपको कैंपस लगने वाला है। और इस कैंपस के लिए आपको मात्र कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं वो भी हम बताएंगे। और ये कैंपस आपका लगने वाला है कहाँ पे, तो हम वो भी आपको दो जगह आपको कैंपस यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। आपकी जो कार्यस्थल होगी जहाँ पे आप ज्वाइन करेंगे वो आपकी दो जगह कार्यस्थल रखा गया है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप देख सकते हो एक कार्यस्थल जहाँ पे आप काम करेंगे वो है आपकी महाराष्ट्र, और सेकंड आपकी जो होगी वो होगी आपकी गुजरात में। तो दो जगह आपकी काम, आपका ट्रेनिंग ट्रेनिंग एज ए मान लीजिए ट्रेनिंग ही होगा अभी, तो वहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा। या तो आप महाराष्ट्र में जाएंगे या फिर गुजरात में जाएंगे। दोनों की पेमेंट अलग अलग है, दोनों जगह काम करने के आपका अलग अलग पेमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। तो योग्यता जो है आपका ITI पास आउट होना अनिवार्य है। और ITI में आप देखिए सबसे पहली प्राथमिकता यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन को दी गई है, फीटर, टर्नर, मैकेनिस्ट। फिर आपका जो है बहुत सारे ट्रेड हैं, इन सभी ट्रेडों में आपने किसी भी ट्रेड में अपने आप की डिग्री हासिल है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। उसके बाद हम बात करते हैं योग्यता की। तो आपके पास साइंस ट्वेल्थ में पास आउट होना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर साइंस के काम होते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जो भी है, तो वहाँ पे आपकी साइंस रिक्वायरमेंट रखी गई है। आपका जो एलिजिबिलिटी होगी वो साइंस में आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। आप बात करते हैं एज लिमिट की, तो आपकी जो एज लिमिट रखी गई है वो आपकी है अठारह से, यहाँ पर देख सकते हैं eighteen to twenty three years. तो आप इन एज के बीच में हैं तो भी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल होंगे। अब हम बात करेंगे आगे कि आपको कंपनी प्रोवाइड क्या-क्या करेगी। यहाँ पे देखिए वेतन एवं सुविधाएं जो है आपको, वो हम बात करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आपको जो है कितनी वेतन और सुविधाएं प्रोवाइड होगी। सबसे पहले कि जो भी कैंडिडेट मेरे पुणे में ज्वाइन करेंगे तो पुणे में ज्वाइन करने की आपको जो सैलरी मिलेगी वहाँ पे, तो वो होगी fifteen thousand eight hundred rupees in hand आपको मिलेगी, वो भी ज्वाइनिंग टाइम। आफ्टर आपकी जो ट्रेनिंग वगैरह कर लेंगे आप पूरी तरह से अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे, आपके पास एक्सपीरियंस नॉलेज वगैरह हो जाएगी, तो आपकी सैलरी बहुत बढ़ जाएगी। और ये आपका शुरुआती टाइम की सैलरी होगी, जो भी आप जैसे ही ज्वाइन करेंगे तो आपकी इतनी आपको इन हैंड सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद हम बात करते हैं जो भी कैंडिडेट में गुजरात में ज्वाइन करेंगे उनकी जो सैलरी होगी वो होगी twelve thousand six hundred rupees month. बाकी बात एक्स्ट्रा वगैरह भी मिलेगा, लेकिन हाँ वो आप आपकी जब तक ट्रेनिंग चलेगी तब तक आपकी इतनी सैलरी रहेगी। आफ्टर ट्रेनिंग के बाद आपकी सैलरी इंक्रीजमेंट देखने के लिए मिलेगी। बाकी बात हम बात करते हैं फैसिलिटीज़ की, वो आपको यूनिफॉर्म मिलेगा तीन सेट पर ईयर, मतलब आपको एक साल में आपको तीन सेट कपड़े दिया जाएगा दिया जाएगा जो भी यूनिफॉर्म आप पहन के ड्यूटी करेंगे वो। बाकी बात आपकी जो वर्कमैन होगी और वर्कमैन की जो भी कंपनसेशन जो भी होगी, उसके बाद ऑन द जॉब ट्रेनिंग में जो भी हो पीपीटी की आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो पीपीटी किट में जैसे आते क्या हैं, आपके ग्लव्स हो गए हैं, जो भी हो गए हैं, हेलमेट वगैरह जो भी आपको प्रोवाइड होगा वो आपको सारी चीज़ें आपको मिलेगी। और अब हम बात करते हैं कि जो कैंटीन और ट्रांसपोर्टेशन जो ट्रांसपोर्ट का जो है वो भी आपका यहाँ पे इंक्लूड है। आपको ट्रांसपोर्टेशन चार्ज, ट्रांसपोर्टेशन बस की सुविधाएँ मिलेगी, कैंटीन भी मिलेगी। उसके बाद हम इंश्योरेंस बात करते हैं तो इंश्योरेंस में आपको 7.5 लाख पर एनम की इंश्योरेंस आपकी करवाई जाएगी, आपको इंश्योरेंस सर्टिफिकेट भरवाया जाएगा एज ए ज्वाइनिंग टाइम। उसके बाद आपका जो है छुट्टी जो है यहाँ पर देख सकते हैं एनुअली आपकी 18 डेज़ की जो है छुट्टी मिलेगी। और जो भी है आ, बाकी बात तो आप संडे को तो वो छुट्टी ले रहे हो तो लगी है। बाकी बात डिप्लॉय ऑल शिफ्ट प्लांट का जो स्पेसिफिक होगी, जो भी देखिए अगर आपको मान लीजिए कि वहाँ पे अगर नियरेस्ट कोई प्लांट होगा तो वहाँ पे आपको शिफ्ट किया जा सकता है। अगर मान लीजिए कि कुछ प्रोडक्शन में अगर मान लीजिए यहाँ पे कुछ मटेरियल का कॉस्ट कम के वजह से या फिर कुछ अदर इशू आने की वजह से वहाँ पे अगर मान लीजिए कि प्रोडक्शन में कमी हो गई, प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है, तो वहाँ पे आपको नेक्स्ट आपको शिफ्ट किया जा सकता है, नेक्स्ट जगह भी आपको शिफ्ट किया जा सकता है और आपको डिप्लॉय किया जा सकता है। बाकी बात ओटी है, over time payment as per फैकल फैक्ट्रीज पे डिपेंड करेगा। आपको जो ओवर टाइम जो मिलेगा वो आपको one eight one four one hundred forty eight rupees आपको एक घंटे का दिया जाएगा। तो अगर आप ओवर टाइम ड्यूटी लगा लेते हैं, जैसे आप मान लीजिए कि एट घंटे ड्यूटी करेंगे तो आपको fifteen thousand eight hundred rupees per month आपको सैलरी मिलेगी। और अगर आप उसमें चार घंटे ओवर टाइम लगाते हैं तो आठ घंटे ड्यूटी करने के बहुत सारे कैंडिडेट बारह बारह घंटे ड्यूटी करते हैं, तो बारह घंटे सोलह घंटे जिसकी जितनी एफिशिएंसी है उस अकॉर्डिंग में आपकी अगर मान लीजिए कि आपने डेढ़ सौ रुपया पर घंटे आपकी एक्स्ट्रा सैलरी बढ़ेगी, तो अगर आपने दो घंटे एक्स्ट्रा लगाए हैं तो आपको तीन सौ रुपये बढ़ जाएंगे। अगर आपने दो दो घंटे इसी तरह से अगर तीन तीन सौ रुपया इंक्रीजमेंट देखने के लिए मिलेगा, उस अकॉर्डिंग आपकी सैलरी जोड़ेंगे तो खूब काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप पे डिपेंड करता है कि आपकी एफिशिएंसी के अनुसार से सेटेबल हो तो ही लगाएं। उसके बाद हम बात करते हैं कि आपकी जो है आफ्टर की सिलेक्शन प्रोसेस, मेन रोल यहाँ ये मायने रखता है कि आपकी सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगी। तो यहाँ पे रिटन टेस्ट एंड इंटरव्यू होगी। रिटन टेस्ट में आपसे क्या पूछा जाएगा हम वो बता देते हैं। रिटन टेस्ट आपका फिफ्टी मार्क्स का होगा, कहीं कहीं तो फोर्टी मार्क्स के भी होते हैं। आपका ऑनलाइन होगा, सीबीटी आपका जो भी बोलते हैं। और अगर वहाँ पे कंप्यूटर अवेलेबल होगा तो कंप्यूटर पे देना होगा, अन्यथा आप मोबाइल पे भी दे सकते हैं। बशर्ते आपको आपको मोबाइल जब भी कैंपस में जाना है तो मोबाइल अच्छे से चार्ज करके जाना है। और कई सारे कैंपस जो लेते हैं वहाँ पे अवेलेबल होते हैं कंप्यूटर, तो वो भी वहाँ पे सुविधा है, डिपेंड करता है वहाँ पे अगर सुविधाएं अवेलेबल है तो कंप्यूटर पे होगी या नहीं आप मोबाइल पे भी हो जाएगा। बशर्ते आपको बैक नहीं करना है स्क्रीन, वहाँ पे पहले ही समझा दिया जाएगा। अगर आप स्क्रीन को बैक करते हैं या फिर कुछ तो वहाँ पे आपका टेस्ट गड़बड़ हो सकता है, गड़बड़ हो जाएगा तो आपको दोबारा हो सकता है चांस ना मिले, तो वो वहाँ पे गलती नहीं करना है। जैसे ही आपके क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन आने के बाद आप क्वेश्चन को बनाएंगे, क्वेश्चन बनाने के बाद आपको करीब बिहेवियर से दस क्वेश्चन मिलेंगे। बाकी बाद मैथ, रीजनिंग और कुछ जी के जी एस वगैरह आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी से कुछ क्वेश्चन देखने के लिए मिल सकते हैं। मिलने के बाद आपका इंटरव्यू होगा। मेन हम बात करेंगे, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा पहले कि आपको इंटरव्यू किस प्रकार से होगी। इंटरव्यू में सबसे पहले बता दें, जो भी कैंडिडेट जिस ट्रेड से आपने आईटी की है उस ट्रेड का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, क्योंकि बेसिक में वो कुछ भी पूछ सकते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्ट सबसे पहले क्लियर होनी चाहिए। मेजरमेंट का अच्छे से आपको आना चाहिए आइडिया। अपने मेजरमेंट में जैसे कि मान लीजिए स्टील रूल है, है और हेक्सा ब्लेड है, हेक्सा ब्लेड के बारे में भी अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। टी रूल, उसके बाद आपका यहाँ पे जो भी है फाइल के बारे में आपको आना चाहिए, इनसाइड माइक्रोमीटर के बारे में आना चाहिए, आउटसाइड माइक्रोमीटर के बारे में आना चाहिए, क्लिपर के बारे में आना चाहिए, और जो भी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रीशियन से है मल्टीमीटर के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो आपसे कुछ डाटा पूछे जाएगा, जैसे कि जैसे मान लीजिए कि लिस्ट को आ, कौन पूछा जा सकता है, और हैमर का वो फ्लैट हैमर के बारे में कुछ भी, फाइल के बारे में कुछ भी पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए कुछ भी छोटे मोटे कार्य करने के लिए, मतलब स्मूथ कार्य के लिए किस प्रकार के मतलब टाइप्स ऑफ फाइल का यूज करते हैं। तो ये सब बेसिक नॉलेज है। ये इतना आप प्रिपरेशन करके जाएं तो आपको वहाँ पे इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। तो दिक्कत की बात नहीं है, इंटरव्यू आपका आसानी से क्लियर हो जाएगा। इंटरव्यू क्लियर होने के बाद आपकी ज्वाइनिंग लग जाएगी। ज्वाइनिंग होने के बाद ही आपके देखिए दस्तावेज में आपको लेके क्या जाने हैं। सबसे पहले नंबर तो वैक्सीन तो ज़रूर लेके जाने हैं, वैक्सीन का दोनों डोज। उसके बाद दस्तावेज में आपके biodata, Aadhaar card, photo card एवं समस्त शैक्षणिक दस्तावेज की दो दो फोटो कॉपीज आपका ज़रूर लेके जाएंगे। बाकी बात आपका पासपोर्ट, रिसेंट पासपोर्ट साइज का फ़ोटो आप कभी कभी आठ लेके जाएं, पाँच से ज़्यादा लेके जाएं, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा काम आते हैं फ़ोटो, दो तीन जगह इधर उधर चिपकते हैं दो दो तीन तीन फॉर्म पे। तो आप कोशिश करें कि पाँच से सात आठ पासपोर्ट साइज फ़ोटो ज़रूर लेके जाएं। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे विवरण में आपको बता दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जॉब सीखें, यहाँ पर देख सकते हैं यह जॉब सीखें और कमाए कार्यक्रम हैं टाटा मोटर्स पुणे और और जो भी गुजरात के प्लांट हैं, साथ साझेदारी का नियमित सिद्धांत सत्रों के साथ ऑन द जॉब प्रशिक्षण के माध्यम से आयोजित किया जाएगा। पहले एक महीने में छात्रों को उद्योग के लिए तैयार बनाने एवं इंडक्शन क्लासेस होगी। जैसे मैंने पहले बता दिया आपकी एक महीने की क्लासेस होगी। दूसरे महीने के सप्ताह में एक दिन का थ्योरी क्लास होगी और पाँच दिन की आपकी कंपनी में काम करना होगा। कार्यक्रम के दौरान प्रशिक्षुओं को यूनिफॉर्म, जूते, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा वगैरह, मेडिकल फैसिलिटी, वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी। और और कार्यक्रम के अंत में जैसे आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी एक साल तक, ट्रेनिंग होने के बाद उम्मीदवार को placement, देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कंपनी में आपको परमानेंट जॉब भी देने की बात हो रही है।
तो placement भी मिलेगा अगर आपका बिहेवियर अच्छा रहा, सब कुछ परफेक्ट रहा, आपने अच्छे से ट्रेनिंग किया और आप तो आपको placement कंपनी में ही मिल जाएगी और अन्यथा आपको साथ में आपको डिप्लोमा डिग्री भी प्रदान किया जाएगा। तो डिप्लोमा डिग्री भी देखिए यहाँ पे कंपनी दे रही है, तो सबसे बहुत बड़ी बात है। अब हम बात करते हैं फाइनल की आपकी इंटरव्यू कहाँ कंडक्ट होने वाली है। तो ये जो है इस कैंपस में, बाकी बात देखिए इच्छुक उम्मीदवार यहाँ पे अब हम इंटरव्यू का डिटेल्स बता देते हैं तो जाना कहाँ होगा। तो ये इंटरव्यू बेसिकली आपके एमपी वाले कैंडिडेट के लिए हैं। तो जो भी मेरे कैंडिडेट एमपी से बिलोंग कर रहे हैं, मध्य प्रदेश से, तो उनके लिए ये काफ़ी नज़दीक होगा। तो वहाँ पे देखिए यहाँ पे ये एड्रेस है, कॉन्टैक्ट नंबर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो सूरज नगर सागरताल चौरा चौराहा ग्वालियर एमपी, तो माधव आईटी कॉलेज यहाँ पे इस कॉलेज में आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा। तो जो भी कैंडिडेट एमपी के मेरे वीडियो देख रहे हैं उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है, आप यहाँ पे जाएं और लें ज्वाइनिंग। बाकी बात और अदर स्टेट वाले जो मेरे वीडियो देख रहे हैं वो स्टेट आप धैर्य बनाएं, आपके स्टेट का भी वैकेंसी नेक्स्ट 10 से 20 दिन के अंदर ही आपका आने वाला है। तो आपको हम इन्फॉर्म कर देंगे, आप अपना स्टेट ज़रूर लिख दें कि आपको किस स्टेट से आप मेरे वीडियो देख रहे हैं, तो हम उसको हम नोटिफाई कर देंगे। अगर हम वीडियो नहीं बना सके तो हम आपको पर्सनली नोटिफाई कर देंगे आपके स्टेट की वैकेंसी आ चुकी है। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।